बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं Rumi Kitchen और Rumi Kitchen में आज मैं बना रही हूँ aloo ka patis। तो चलिए आइए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। पेटीज़ बनाने के लिए सबसे पहले हम डो तैयार कर लेते हैं। मैं ले रही हूँ दो कप मैदा, इसे मैंने छान लिया था। वन टीस्पून बेकिंग पाउडर, एक चम्मच भर के घी का, वन टीस्पून नमक। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर रही हूँ और मिक्स करने के बाद नीम गर्म पानी से इसे अच्छे तरीके से मैं गूंद लूँगी। डो हमारी अब तकरीबन बिल्कुल तैयार है। अब मैं इस पे घी लगाऊंगी। घी लगा के इसे थोड़ी देर के लिए हम दस से पंद्रह मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। अब मैं aloo ka patis की फिलिंग तैयार करूंगी। मैंने इसके लिए लिए हैं एक चम्मच घी और हाफ टी स्पून मैंने लिया है इसमें सफ़ेद ज़ीरा। ज़ीरे को मैं थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी इसी ऑयल में। अब मैं इसमें आधा किलो आलू शामिल करूँगी। मैंने आधा किलो आलू लिए थे, उन्हें उबाल लिया था, छील लिए थे। छीलने के बाद मैंने मैश किया। मैश करने के बाद शामिल कर दिया है मैंने इसमें इसको। अब मैं इसमें एक चम्मच पिसी मिर्च, एक चम्मच नमक, धनिया और सफ़ेद ज़ीरा दोनों को रोस्ट कर लिया था और उसका पाउडर बना लिया और एक चम्मच मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। अब मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी और लो फ्लेम पे इसे अच्छे तरीके से मैं पकाऊंगी ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और फिर इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे दो से तीन अदद मैंने हरी मिर्चें ली थी, उन्हें कूट लिया था, वो इसमें शामिल करूँगी और थोड़ा सा अब मैं इसे लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से पका रही हूँ। और ये देखिए इसका जो कच्चापन है वो तकरीबन पक चुका है हमारा। आते फिलिंग जो तैयार कर रहे थे वो बिल्कुल अब तैयार हो चुकी है। अब मैं इसे ठंडा होने के लिए रख दूंगी। हमारी जो डो है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब मैं पफ पेस्ट्री तैयार करूंगी। अब मैं इसे थोड़ा सा घी लगा के दोबारा से गूंद रही हूँ और जब ये बिल्कुल हमारा एक पेड़ा सा तैयार हो जाएगा तो फिर मैं इसके दस छोटे-छोटे पेड़े बना लूँगी और फिर हम इसको बेलने का जो प्रोसेस है वो आपको बताएंगे। अब तकरीबन मैंने इसके छोटे-छोटे दस पेड़े बना लिए हैं। पे लेयर लगाने के लिए हमें चाहिए चार चम्मच मैदा और दो चम्मच घी। इसको हमने दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और ये हमारी लई की शक्ल इख्तियार कर लेगी और इससे हम लेयर तैयार करेंगे।
मैंने एक पेड़ा लिया है और इसे मैं बेल लूँगी। अब मैं मैदे से, मैदा थोड़ा सा मैंने डस्ट किया है और अब इसे मैं पतली सी बिल्कुल बेल लूँगी, थोड़ी सी बड़ी रोटी की तरह, मगर हमें इसे बिल्कुल पतला बेलना है। देखिए ये अब मैंने बिल्कुल इसे पतला सा बेल लिया है। अब मैंने जो आटे की लई जो तैयार करके रखी थी, अब मैं इसके ऊपर ये लगा दूँगी। ये देखिए इस तरह से आप इसको एक चम्मच भर के इसके ऊपर रख के और फिर इसको चारों तरफ अच्छे तरीके से इसके ऊपर फैला देंगे। और अच्छे तरीके से हमें इसे लगाना है क्योंकि हमें फिर इसी तरह से लेयर लगानी है। तकरीबन दस रोटियों की लेयर हम इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप इसी तरह से हम लेयर लगाएंगे। और ये मैं मैदे को इसके ऊपर अब डस्ट कर रही हूँ।
अब ये देखें, ये अब मैंने उठाकर इसको एक प्लेट में कन्वर्ट कर लिया है और अब मैं दूसरी रोटी भी इसी तरह से बेल लूँगी।
इसी तरह हम ये अपनी दस रोटियां बेल लेंगे और इसी तरह एक के ऊपर एक हम इस पर लेयर लगाते रहेंगे। अब आप देख रहे हैं कि जो मैं रोटियां बना रही थी, बेल रही थी, वो पूरी दस की दस तैयार हो चुकी हैं और उसके ऊपर कितनी अच्छी लेयर आई है। और ये देखिए इसमें आप लेयर देख सकते हैं कि कितनी सारी लेयर आई हैं। और अब हमारी ये तकरीबन शीट तैयार हो चुकी है और अब मैं इसे बेल के इसकी कटिंग करूँगी। मैंने जो रोटियां एक साथ कर ली थी उनको वो बेल ली हैं एक साथ करके। और अब मैं इस पे जो मैंने वो लई रखी हुई थी हमारी थोड़ी जो बची हुई है उसको हम इसके ऊपर लेयर लगाएंगे। और अब मैं आप देख रहे हैं कि इसको फोल्ड कर रही हूँ। इसी तरह से हम इसे हल्का हल्का प्रेस करते जाएंगे और फोल्ड करते जाएंगे। फिर हम इसे हल्का सा प्रेस करेंगे और फिर हम इसे फोल्ड करेंगे। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। और ये देखिए हमारी पफ पेस्ट्री की कितनी प्यारी लेयर्स आई हैं, ये आप देख सकते हैं। देखिए आप कितनी प्यारी लेयर आई हैं। अब हमने एक पेड़ा लिया है और जो लेयर वाला हिस्सा है उसे हम रखेंगे और हथेली की मदद से, हाथ की मदद से थोड़ा सा प्रेस करेंगे और अब इसे बेल लेंगे। ये आप देख रहे हैं कि ये लेयर आ रही हैं, हम इसी तरफ से ही इसको प्रेस करके इसे मैं बेल लूँगी और उसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब मैं इसमें एक चम्मच भर के बैटर रख रही हूँ और इसे कॉर्नर से अच्छे तरीके से इसको हम लगा देंगे। हमने आटे की थोड़ी सी लई तैयार की है ताकि कॉर्नर से हम अच्छे तरीके से ये आपस में बाइंड हो जाए और फ्राई करते हुए हमारा ये बैटर जो है बाहर ना निकले। और इसी तरह से अब हम इसी प्रोसेस से सारे अपने patis तैयार कर लेंगे।
और ये फोक की मदद से हम इसमें इस तरह से ये निशान लगा रहे हैं ताकि इसमें खूबसूरती भी आए। इससे थोड़ी खूबसूरती भी आ जाएगी हमारे पेटीज़ में। अब इसी तरह से हम सारे पेटीज़ फ्राई कर लेंगे और फ्राई हम घी में करेंगे, क्योंकि घी में जब हम समोसे, पेटीज़ वगैरह फ्राई करते हैं तो वो बहुत अच्छे क्रिस्पी फ्राई होते हैं।
करेंगे।
अब हमारे तमाम पेटीज़ फ्राई हो चुके हैं और अब हम निकाल लेंगे और डिश आउट करेंगे। ये देखिए हमारे patis Aloo ka Patis कितने मज़ेदार और टेस्टी तैयार हुए हैं। ये देखने में भी कितने क्रिस्पी हैं और हम जब इसे टेस्ट करेंगे, खाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनेंगे। आप एक बार मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए मैं इसे तोड़ के दिखा रही हूँ कि कितने मज़ेदार लग रहे हैं और बहुत क्रिस्पी बने हैं, बहुत मज़ेदार बने हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।